बट मेरा तरीका ही है आपको बाजू में बिठा के बात करना। अभी अगर किसी के साथ मेरा पर्सनल नहीं फाइट हुआ है तो मैं ज़बरदस्ती जाके फाइट नहीं कर सकती ना। इस चीज़ का मुझे बेहद दुख है। मुझे लगता है कि पहली जैसी मैं बाहर आई, मुझे बहुत लोगों का प्यार दिखा, जहाँ पे लोगों ने बोला कि they really understood what kind of person I am. आप लोगों ने मुझसे कन्वर्सेशन तो किया है, लेकिन मेरी एक्चुअल पर्सनालिटी जो मैं रियल में हूँ वो भी आप लोगों ने देखा है। इस चीज़ का मुझे बहुत खुशी है कि uh, मैं एक बहुत अच्छी इमेज के साथ बाहर आई हूँ। इस चीज़ का मुझे बेहद दुख है कि मैं थर्ड वीक में जो इतने फुल ऑन अपने गेमिंग स्प्री में आ चुकी थी, अपने वाइब पे आ चुकी थी, जहाँ पे मैंने अपनी स्ट्रैटेजीज बनाई थी, मैंने अपने अटैक प्लान्स बनाए थे, मैंने अपने ऑपोजिट ग्रुप के साथ अलायंसेस भी बनाए थे। I was fully playing the game. Task में भी अपना एक बहुत ही अलग रूप मैंने दिखाया था, जो राशन वाला टास्क था, the ring trick and everything, I did all that. But उसके पहले ही मैं कुछ uh, लोगों से नॉमिनेटेड थी जिन जो जिन्होंने बहुत ही फेक और स्टूपिड रीज़न दिए थे मुझे नॉमिनेट करने के लिए, और मैं Nomination से बच इसलिए नहीं पाई क्योंकि ऑलरेडी मेरे सामने तीन स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट्स थे जो स्टार्टिंग से उन्होंने एक उनको गेम का फॉर्मेट पता था, मुझे नहीं पता था। I thought it's a personality contest and I did not know that मुझे डे वन से एक अटैकिंग वे में रहना पड़ेगा, you know.
Naira, अगर हम बात करें आपके गेम का तो कहीं ना कहीं तो क्या या
नहीं, मेरा नेचर ये थोड़ी है कि मैं जाते ही लोगों के ऊपर कुछ लांछन लगाऊंगी और फिर उनके ऊपर चढ़ूंगी और झगड़ा करूंगी।
नहीं नहीं।
ये मेरा नेचर नहीं है कि मैं वो जाके करूंगी। अगर मुझे पहले किसी ने ब्रीफिंग दिया होता कि नायरा ये गेम है अटैक का, आपको जाके ज़बरदस्ती इसकी पैंट लूज़ क्यों है, इसका वो क्यों लूज़ है, जाके मुद्दे बना के झगड़े करने होंगे, तो मैं हंड्रेड परसेंट सोचती कि ये गेम मेरे लिए है कि नहीं। मुझे लगा था, मुझे बार बार बताया गया था कि ये आपको बिग बॉस नहीं देखना है ताकि आप ऑर्गेनिकली करो जो आपको करना है। एंड ऑर्गेनिकली आप जब किसी नए जगह पे जाते हो, आपको एक दो हफ्ता लगता ही है आपके आसपास के लोगों को समझने के लिए और आपकी वाइब समझने के लिए, which was a very natural process. तो मेरा वही हुआ। तीसरे हफ्ते में मैं सब कुछ समझी, मैं स्टेबल फील करने लगी और मैं अपना गेम खेलना शुरू की थी।
थोड़ा डिले हुआ।
मुझे, मैं वही तो कह रही हूँ ना, मैं गेम को समझी नहीं थी। Being opinionated does not mean I have to scream and give my opinions, right? मेरा तरीका, सपोज मुझे आप, आप सपोज आपका और मेरा कुछ एक डिसएग्रीमेंट हुआ है, आप चिल्लाओगे, इंसान तब चिल्लाता है या फिर इंसान तब अपना वॉल्यूम हाई करता है जब सामने वाला इंसान आपका सुनना नहीं चाहता। बट मेरा तरीका ही है आपको बाजू में बिठा के बात करना, अपने ओपिनियंस उस तरह देना।
और इसी के
प्लस लोगों को लगा था कि मैं बहुत डोमिनेटिंग हूँ, लोगों को लगा था मैं बहुत डोमिनेटिंग हूँ। मैंने जब लोगों को किचन के रूल्स बनाए या फिर बाथरूम के रूल्स बनाए, मैं इतनी डोमिनेटिंग थी तो लोगों ने मुझे चैलेंज क्यों नहीं किया? क्यों किसी ने मुझे काउंटर नहीं किया? क्यों किसी ने ये नहीं बताया कि मुझे कोई हक नहीं कुछ बोलने का, बाकी लोगों को डिक्टेट करने का? वाई नोबडी चैलेंज मी? सब मेरी बात सुन के बैठ क्यों गए फिर? तो मैंने तो अपना काम निकलवा लिया ना लोगों से। मुझे लगता है कि सी मैं डिसअपॉइंट बाहर आके इसलिए हुई क्योंकि क्लियरली लाइव में मेरा जितना तामझाम था, चीज़ें थी, फन चीज़ें थी, मेरे इंटरेक्शंस थे, मेरे पर्सनालिटी के बाकी जो चीज़ें थे वो क्लियरली दिख रहा था जो एपिसोड में नहीं डाला था। और मुझे नहीं पता है कि वो एपिसोड में क्यों नहीं डाला था। मैं अज्यूम कर रही हूँ कि नहीं डाला था क्योंकि मेरा कोई पर्सनल फाइट नहीं था किसी के साथ। अभी अगर किसी के साथ मेरा पर्सनल नहीं फाइट हुआ है तो मैं ज़बरदस्ती जाके फाइट नहीं कर सकती ना, that is against my nature. तो उसको मैं क्रिएट कैसे करूँ? मैं समझी गेम को, मैं लोगों की असली चेहरे जब पहचानी तब मेरे को रियलाइज होने लगा कि मैं कैसे किस किस को एलिमिनेट करना चाहती हूँ, because I saw the real faces. But day one में ज़बरदस्ती किसी के साथ मुद्दा उठाना इट्स नॉट पॉसिबल. हुआ ही नहीं मेरे साथ, किसी ने ना मुझे चैलेंज किया ना मैंने किसी को किया, सब तो मेरी बात मान के बैठे थे।